Hello friends, welcome to Sleepy Classes. Guys आज हम डिस्कस करेंगे स्टैटिक से इंपॉर्टेंट कमेटीज एंड साथ साथ हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट कमीशंस। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट फाइनेंस कमीशन कब एस्टेब्लिश किया गया था? 1951 में। चेयरमैन थे के सी नियोगी। और राइट नाउ कौन सा फाइनेंस कमीशन चल रहा है? फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन, ये 2017 में आया था। अब इसके चेयरमैन कौन है? आपने याद रखना है एन के सिंह। अब देखिए जो परमानेंट मेंबर होते हैं या फिर ऐसे कहे हो आप फुल टाइम मेंबर, तो वो कौन है फाइनेंस कमीशन के? अशोक लहरी। ये भी याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब ऐसे तो बहुत सारे मेंबर होते हैं फाइनेंस कमीशन के, जैसे अजय नारायण झा हैं, अनूप सिंह हैं, रमेश चंद हैं, सेक्रेटरी हैं अरविंद मेहता, बट आपको यहाँ पर फुल टाइम मेंबर यही याद रखना है, अशोक लहरी। अब फाइनेंस कमीशन का काम क्या होता है, इसके लिए आप 280 आर्टिकल पढ़ सकते हैं, आपको कंप्लीट नॉलेज मिल जाएगी कि फाइनेंस कमीशन क्या काम करता है हमारे देश में। तो चलिए गाइस नेक्स्ट देखते हैं सरकारिया कमीशन। सरकारिया कमीशन में हमें पता लगता है सेंटर और स्टेट के रिलेशन कैसे हैं। वैसे कॉन्स्टिट्यूशन में अगर हम देखें तो इसके लिए स्पेशल आर्टिकल भी हैं, मैं आपको बता देता हूँ। 245 टू 255 यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सेंटर और स्टेट के बीच, बीच में लेजिस्लेटिव रिलेशन कैसे हैं। मैं दोबारा बोल रहा हूँ यहाँ पे लेजिस्लेटिव रिलेशन। उसके बाद 256 टू 263 यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन कैसे हैं स्टेट और सेंटर के बीच में। और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो फाइनेंस या फाइनेंशियल रिलेशन होते हैं, इसके लिए आर्टिकल है 268 टू 293। अब देखिए सेंटर और स्टेट के रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अब राइट नाउ सेंटर में बीजेपी गवर्नमेंट है और बहुत सारे स्टेट में नॉन बीजेपी गवर्नमेंट है। इवन दिल्ली में भी आम आदमी पार्टी की सरकार है, केरला में अलग सरकार है और पंजाब में कांग्रेस है। तो ऐसे हमें बहुत ही एक इंपॉर्टेंट पता होना चाहिए कि जो सेंटर और स्टेट के रिलेशन है, और हम देखते भी हैं बीच में कई बार हमें कन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट के लॉज होते हैं उस पर स्टेट गवर्नमेंट कैसे रिएक्ट करती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बलवंत राय मेहता कमेटी। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कमेटी कब आई थी? 1957। इसका ईयर भी आपने याद रखना है। अब बेसिकली बलवंत राय मेहता कमेटी है क्या थी? रिकमेंडेशन ऑन डिसेंट्रलाइजेशन सिस्टम, बोले तो पंचायती राज सिस्टम। अब पंचायती राज सिस्टम के लिए हमारे पास चार कमेटीज थी। एक तो बलवंत राय मेहता कमेटी, ये फर्स्ट कमेटी थी। उसके बाद आई अशोक मेहता कमेटी, इसका भी ईयर याद रखना 1977। Then I G V K Rao committee और लास्ट वन थी एल एम सिंघवी कमेटी।
अब जो बलवंत राय कमेटी थी उसमें रिकमेंडेशन दी गई थी जो पंचायती राज है इसको बेसिकली थ्री टायर स्ट्रक्चर में रखा जाए, जैसे ग्राम पंचायत है, पंचायत समिति है, जिला परिषद है। अब जो, जो भी आप में से स्टूडेंट सेंटर सॉरी स्टेट के जो ग्राम सचिव के पेपर होते हैं, लाइक एज जैसे पटवारी के पेपर होते हैं, उसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है Panchayati Raj. Even SSC students, railway students में हमें डिटेल में पढ़ना होता है पंचायती राज सिस्टम होता क्या है। अब इसके लिए आप पढ़ सकते हैं आर्टिकल 243 टू आर्टिकल 243 ओ। और ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट कौन सी थी जिसमें पंचायती राज सिस्टम लागू करा गया था? 1992 में ये अमेंडमेंट आई थी, 73 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, और 74 थी जिसमें म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को जोड़ा गया था। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं अशोक दलवाई कमेटी। ये बेसिकली ये कमेटी की रिकमेंडेशन क्या थी कि जो doubling income for of farmers, और ये कब तक कर दी जाएगी? 2022 तक। और इसके अकॉर्डिंग हमें बताया गया जो फार्मर्स की इनकम है वो जो गवर्नमेंट का एक इनिशिएटिव है कि 2022 तक फार्मर की इनकम डबल हो जाए, तो इसके लिए कमेटी कौन सी है? अशोक दलवाई कमेटी। और अभी रिसेंटली फार्मर एगिएशन चल रहा है, तो आप ये याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। चलिए उसके बाद है छेलिया कमेटी। ये बेसिकली टैक्स रिफॉर्म्स या समटाइम्स यहाँ पर आ जाता है ब्लैक मनी इरेडिकेशन, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर ब्लैक मनी के ऊपर भी ये बेसिकली इस कमेटी ने अपनी रिकमेंडेशन दी थी। और यहाँ पर आप अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए अदर कोई टैक्स सिस्टम या टैक्स इंक्वायरी के लिए जो कमेटी थी, तो आपने याद रखना है वांचू। ये कमेटी की जो रिकमेंडेशन थी वो टैक्स इंक्वायरी के ऊपर थी, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट कमेटी है ये। उसके बाद रंगाराजन कमेटी, ये जो हमारे प्राइवेट सेक्टर्स में जो रिफॉर्म्स लाए गए थे, एलपीजी पॉलिसी बहुत इंपॉर्टेंट है 1991, फिर कभी मैं डिस्कस करवाऊंगा इसको बहुत अच्छे से। उसके बाद जो प्राइवेट सेक्टर में रिफॉर्म्स लाए गए थे, रंगाराजन कमेटी काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। नरसिम्हा कमेटी, बैंकिंग सेक्टर्स में जो रिफॉर्म्स लाए गए थे, और बैंकिंग सेक्टर की सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी नरसिम्हा राव कमेटी है। वैसे एक चक्रवर्ती कमेटी भी है, मैं लिख देता हूँ, तो ये भी आप याद रखना, बैंकिंग सेक्टर रिफॉर्म्स की है चक्रवर्ती कमेटी। उसके बाद देखते हैं next committee Abid Hussain committee. Abid Hussain committee की जो रिकमेंडेशन थी स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को किस तरह से हम बूस्ट कर सकते हैं और इनके बिजनेस को किस तरह से इन्हांस कर सकते हैं, तो आबिद हुसैन कमेटी भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देन हम देखते हैं रघुराम राजन कमेटी। रघुराम राजन हमारे देश के जो आरबीआई ऑर्गेनाइजेशन है इसके गवर्नर भी रह चुके हैं। फाइनेंशियल सेक्टर को किस तरह से हम इम्प्रूव कर सकें, तो फाइनेंशियल सेक्टर जो रिफॉर्म्स काफ़ी अच्छी इनकी रिकमेंडेशन से बताया गया था, तो रघुराम राजन कमेटी भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इनकी बुक्स पूछ ली जाती हैं, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि इनकी कौन सी बुक्स हैं जो आपके एग्जाम्स में, मतलब इनके द्वारा कौन सी बुक्स लिखी गई हैं और एग्जाम्स में डायरेक्टली पूछी जाती हैं।
दो बुक्स हैं तो आपने दोनों बतानी है। वाई एच मलेगाम कमेटी, ये फॉर माइक्रो फाइनेंस, जो मतलब माइक्रो फाइनेंस के लिए रिकमेंडेड कमेटी थी वो थी Y H Malegam committee. Then next committee, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और इवन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, Urjit R Patel committee. Urjit R Patel committee की रिकमेंडेशन थी मॉनेटरी पॉलिसी का जो फ्रेमवर्क है इसमें हमें काफ़ी अच्छे से रिफॉर्म लाने की ज़रूरत है। और 2016 में से हमारे देश में जो मॉनेटरी पॉलिसी की एक एक तरह से एक कमेटी इस्टेब्लिश की गई और हर दो महीने के बाद बाय मंथली एमपीसी हम देखने को मिलता है हमें, जो रेपो रेट है, रिवर्स रेपो रेट है। अभी रिसेंटली आपका आईबीपीएस पीओ का पेपर था, उसमें पूछा गया था रिवर्स रेपो रेट क्या होता है। आई थिंक पता नहीं रेपो रेट के ऊपर क्वेश्चन आया था, रिवर्स रेपो रेट के ऊपर, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। बैंक रेट क्या होता है, एसएलआर क्या है एंड सीआरआर क्या है, तो ऐसे क्वेश्चंस आपको पता होने चाहिए। और मॉनेटरी पॉलिसी जो है वो बेसिकली मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, ये थ्री मेंबर्स होते हैं आरबीआई के, थ्री मेंबर्स होते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, और आरबीआई के जो थ्री मेंबर्स होते हैं, इवन मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के जो हेड होते हैं वो आरबीआई के गवर्नर होते हैं। राइट नाउ गवर्नर कौन है? शक्तिकांता दास। और आरबीआई के जो अदर टू मेंबर्स हैं, एक हैं डिप्टी गवर्नर एमडी पात्रा और एक है यहाँ पर जयंत आर नहीं सॉरी मृदुल के सागर। आरबीआई की तरफ से मृदुल के सागर, ये एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से भी अभी रिसेंटली अपॉइंटमेंट हुई है तीन पर्सन की जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के मेंबर हैं। एक है आशिमा गोयल, एक है मृदुल के सागर, एक है शशांक भिड़े। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Bimal Jalan committee, new banking जो लाइसेंस बेसिकली किस तरह से इशू करे जाएंगे। अब बैंकिंग के जो लाइसेंस हैं वो बहुत ही एक इनका एक स्ट्रॉन्ग प्रोसीजर है, मतलब ऐसा नहीं है किसी को भी यहाँ पर लाइसेंस दे दिया जाता है, तो बहुत कुछ देखा जाता है। अभी रिसेंटली आपने देखा होगा बहुत सारी एन बी एफ सीज़ को भी कन्वर्ट करा गया था, या उनको कन्वर्ट करने की बात चल रही है कि वो भी बैंकिंग में अपना अपने आप को कन्वर्ट करें। या फिर आपने देखा होगा, मैं आगे बताऊंगा आपको, फाइनेंशियल इंक्लूजन में जो बेसिकली नचिकेत मोर कमेटी थी एंड उषा थेरोट कमेटी थी, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो बिमल जलान कमेटी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने याद रखना है, और यहाँ से क्वेश्चन आ जाता है। अच्छा एक याद रखना, बिमल जलान कमेटी में इन्होंने सजेस्ट किया था stock exchange and clearing corporate regulation. मैं लिख देता हूँ, एक इनकी कमेटी की रिकमेंडेशन ये भी थी, to suggest amendment to stock exchange and clearing corporate. और एक एक्सपेंडिचर एक्सपेंडिचर कमेटी की जो रिकमेंडेशन थी वो भी बिमल जलान ने भी दी थी, ठीक है। तो वो भी तीन कमेटी होगी बिमल जलान की, एक न्यू बैंक लाइसेंस एंड एक थी to suggest amendment to stock exchange and clearing corporate और एक थी एक्सपेंडिचर कमेटी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं विजय केलकर कमेटी। तो विजय केलकर कमेटी की क्या रिकमेंडेशन थी? PPP model, public private partnership model, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये विजय केलकर कमेटी। उसके बाद है सुमा वर्मा कमेटी, जो बैंकिंग ओम्बुड्समैन। अब देखिए बैंकिंग ओम्बुड्समैन बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अगर आप बैंकिंग स्टूडेंट हैं डेफिनेटली आप इसे गो थ्रू हुए होंगे। अब आप नहीं भी हैं तो मैं आपको बता देता हूँ, मान लीजिए आप एटीएम में जाते हैं और एटीएम में आप पैसे निकलवाते हैं और आपके पैसे वहाँ से नहीं निकलते, तो आपको एक बैंक से मैसेज आ जाता है कि 48 आवर्स में आपके पैसे आ जाएंगे। समटाइम्स मैसेज नहीं आता तो आप बैंक में विजिट करते हैं तो बैंक वाले आपको सेवन टू फोर्टीन डेज़ का टाइम देते हैं कि मैक्सिमम फोर्टीन डेज़ में आपके पैसे आ जाएंगे। और यहाँ पर मान के चलिए कि थर्टी डेज़ तक आपके पैसे नहीं आए तो आप कहाँ पर जाएंगे, किस पर जाकर कंप्लेंट करेंगे, तो आप जाएंगे बैंकिंग ओम्बुड्समैन। ये एक बहुत ही अच्छा टॉपिक है, इसको मैं फिर कभी डिस्कस करवाऊंगा जब कभी बैंकिंग की हम अलग से वीडियोस डिस्कस करेंगे। उसके बाद देखते हैं committee head of urban cooperative bank. तो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक की जो कमेटी थी इसको लीड कर रहे थे आर गांधी, ये भी डिप्टी गवर्नर रह चुके हैं हमारे आरबीआई के। उसके बाद फिफ्थ सॉरी ट्वेंटियथ लॉ कमीशन, ये इसकी जो कमेटी जो कमीशन था ये कौन, इसको कौन लीड कर रहे थे, अजीत पी शाह। <clears throat> चलिए सेवन्थ पे कमीशन अशोक माथुर। अच्छा सेवन्थ पे कमीशन से एक और क्वेश्चन आ जाता है और ये जो क्वेश्चन है इसमें हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है to review recommendation of seventh pay commission, then आपने याद रखना है अशोक लवासा। मैं रिपीट कर देता हूँ, to review recommendation of seventh pay commission, और सेवन्थ पे कमीशन कौन लेकर आए थे, अशोक माथुर। तो दोनों नेम सेम है, आपने कंफ्यूज नहीं होना। उसके बाद देखते हैं फाइनेंशियल इंक्लूजन। अब फाइनेंशियल इंक्लूजन क्या होता है, जब हमारी मार्केट में पैसे का जो बेसिकली चलन होता है वो कम हो जाता है, ठीक है, तो इसके लिए फाइनेंशियल इंक्लूजन एक टारगेट होता है हमारी गवर्नमेंट या फिर आरबीआई का। और इसको देख, ये कमेटी की किसके कौन लीड कर रहे थे, दीपक मोहंती। अब फाइनेंशियल कमीशन की तीन कमेटीज़ हैं, लेकिन यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा फाइनेंशियल कमीशन जो एस्टेब्लिश करे गए थे स्मॉल बैंक, तो आपने याद रखना है नचिकेत मोर। और जो पेमेंट बैंक की रिकमेंडेशन थी वो भी एक तरह से फाइनेंशियल इंक्लूजन को बढ़ाना था। अब स्मॉल बैंक और पेमेंट बैंक का कंसेप्ट मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ।
देखिए इंडिया में बहुत सारी ऐसी लोकेशंस हैं जहां पर आज भी हमारा बैंकिंग सिस्टम नहीं पहुंच पाया। आपने सुना होगा बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट होते थे जो बहुत सारे गांवों को एक कनेक्ट करते थे और एक बैंक के साथ जोड़ते थे। फिर उसके बाद ये एक तरह से फाइनेंशियल इंक्लूजन के प्रोसेस चलते रहते हैं। अब स्मॉल बैंक और पेमेंट बैंक आज का एक कंसेप्ट है जहाँ पर आ, हमारे इंडिया में हर जगह हर कोने में बैंकिंग सिस्टम को स्टैब्लिश करा जाएगा इस कंसेप्ट के थ्रू। और जितना बैंकिंग सिस्टम अच्छे से स्टैब्लिश होगा, लोग बैंकिंग सेक्टर से जुड़ेंगे, जो पैसा मार्केट में फ़्लो नहीं होता था वो पैसा मार्केट में फ़्लो होगा थ्रू बैंकिंग। तो ये फाइनेंशियल इंक्लूजन डेफिनेटली बढ़ेगा। बाकी इसको मैं डिटेल में फिर कभी आपको समझाऊंगा। नेक्स्ट देखते हैं B N Shri Krishna committee. B N Shri Krishna committee की क्या रिकमेंडेशन थी? Financial sector legislative reforms commission, ये भी काफ़ी आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं Sumitra Chaudhary, revision of wholesale price index. एक डब्ल्यू पी आई होता है आपका, सी पी आई होता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोनों, इसको भी डिस्कस करेंगे अच्छे से। तो revision of wholesale price index, इसकी कमेटी को कौन लीड कर रहे थे? सुमित्रा चौधरी। नेक्स्ट देखते हैं R H Khan, concept of universal banking. चलिए नेक्स्ट तेंदुलकर कमेटी की क्या रिकमेंडेशन थी? Identify BPL families in urban areas. चलिए अब आपने सुना होगा कि जो बीपीएल फैमिलीज को आ, हमारी गवर्नमेंट के द्वारा जो भी हेल्प दी जाती है उसको जोड़ दिया गया डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र स्कीम के साथ। नेक्स्ट देखते हैं पार्थ सारथी शॉम कमेटी, इनकी क्या रिकमेंडेशन थी? On general anti avoidance rule, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस, इसको भी आपने याद रखना है। And Y V Reddy commission, ये बेसिकली स्मॉल सेविंग जो रिफॉर्म्स थे उसको कंप्लीटली इन्होंने डिस्क्राइब किया था इस कमेटी की रिकमेंडेशन में। जो इनकी रिपोर्ट आई थी उसमें इन्होंने काफ़ी अच्छे से बताया था कि स्मॉल सेविंग रिफॉर्म्स की हमें कितनी नीड है हमारे देश को। उसके बाद है एम एल दंतवाला कमेटी, जो हमारे आर आर बी बैंक्स हैं, रीजनल रूरल बैंक, ये किस तरह से इफेक्टफुल वर्क कर पाएँ इसके बारे में बताया गया था एम एल दंतवाला कमेटी। अब यहाँ पर समटाइम्स हम थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं। अब <clears throat> एक यहाँ पर और कमेटी थी, मैं आपको बताता हूँ अभी। नेक्स्ट देखते हैं खन्ना कमेटी। खन्ना कमेटी थी नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स के लिए, और यहाँ पर आपने याद रखना है, देखिए नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स क्या होते हैं, जो 90 डेज के 90 डेज तक अपनी ई एम आईज या फिर लोन को रिपे नहीं करते। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि विलफुल डिफाल्टर कमेटी की जो रिपोर्ट थी वो किसने दी थी? S S Kohli. अच्छा, यहाँ पर मैं आपको बता रहा था एम एल धंतवाला कमेटी, साथ साथ याद रखना, मुझे याद आया भंडारी कमेटी भी है इससे रिलेटेड, भंडारी कमेटी। चलिए उसके बाद है मैकेंसी रिपोर्ट। मैकेंसी रिपोर्ट ये जो फर्स्ट टाइम मर्जर हुआ था बैंकिंग सेक्टर में, एसबीआई के एसोसिएट बैंक मर्ज हुए थे विद भारतीय महिला बैंक 2017 अप्रैल में, तो ये कौन सी कमेटी की रिकमेंडेशन थी? McKinsey report. उसके बाद M B N Rao committee, ये बेसिकली इस कमेटी की क्या रिकमेंडेशन थी? To prepare the blueprint of India first women bank. And then next देखते हैं ब्लैक मनी के ऊपर एक कमेटी है अभी तक, और ये बहुत बार पेपर में आ चुकी है, एम बी शाह। और एक मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था ब्लैक मनी इरेडिकेशन के ऊपर एक कमेटी थी, छिलिया कमेटी। वैसे वो टैक्स के ऊपर भी पूछी जाती है, समटाइम्स ब्लैक मनी के ऊपर भी आ जाती है, तो आपने ध्यान रखनी है। L Narasimha Reddy committee, one rank one pension, one rank one pension 2014 में जब मोदी गवर्नमेंट आई उन्होंने चेंज की थी, सॉरी उन्होंने लागू करी थी वन रैंक वन पेंशन। तो जो मोदी जी के द्वारा ये पेंशन कब लागू हुई थी आपको बताना है मुझे कमेंट सेक्शन में। देन नेक्स्ट देखते हैं Arvind Subramanian committee, standard rate of GST. GST के जो बेसिकली रेट हैं zero percent, five percent, twelve percent, eighteen percent और मैक्सिमम है ट्वेंटी एट परसेंट। उसके बाद R M Lodha panel committee, ये इन्होंने बताया था to reform medical council of India. अब गाइस यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है, बहुत बार पूछा जाता है कि to reform medical council of India और ब्रैकेट में अगर आपसे पूछे क्वेश्चन आए योगा एजुकेशन इन यूनिवर्सिटी, तो इसके लिए अलग कमेटी है, मैं आपको बता देता हूँ, Nagendra committee, H R Nagendra committee, जो बेसिकली मेडिकल काउंसिल रिफॉर्म्स करे गए थे योगा योगा सेक्टर में या फिर योगा एजुकेशंस को लाया गया था यूनिवर्सिटीज़ में। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं बीबी टंडन कमेटी, इन्होंने क्या बताया था? To monitor government advertisement in accordance with Supreme Court direction. और नेक्स्ट है Arvind Panagariya committee related to poverty line. और अरविंद पनगड़िया कमेटी एक और है Mumbai Ahmedabad high speed corridor. Next देखते हैं नीता अंबानी को कौन सी कमेटी का हेड बनाया गया था? IOC committee. IOC committee बोले तो इंडिया ओलंपिक एसोसिएशन कमेटी।
एंड अमिताभ कांत कमेटी ये कौन सी थी? On e commerce. And Amitabh Kant जो है वो बेसिकली नीति आयोग के मेंबर भी हैं, ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद Shankar committee to change of financial year. अब फाइनेंशियल ईयर क्या चेंज किया गया था? uh, जो 2000 ऐसे समझ लो जनवरी टू दिसंबर। वैसे हमारा जो फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होता है अप्रैल टू मार्च। उसके बाद Sudarshan Sen committee on regulatory issue regarding digital banking financial technology and Tarun Ramadorai committee on household saving. उसके बाद नेक्स्ट है Anil Kakodkar committee on high level safety review for railway, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। PJ Naik committee governance of boards of banking India और Vinod Rai committee to run BCCI, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है Amitabh Chaudhry committee to analysis of IRDA framework for linked and unlinked product regulation. Next है कॉन्ग कमेटी, इनकी क्या रिकमेंडेशन थी? To frame rules for states for paper implementation of right of person with disabilities acts. उसके बाद नेक्स्ट कमेटी है TVSN Prasad committee regarding alternatives for pellet gun. Jammu and Kashmir में जब हमारी आर्मी के द्वारा पैलेट गन यूज़ करे गए थे, जो बेसिकली टेररिस्ट थे या फिर टेररिस्ट का साथ देते थे उनके लिए, तो यहाँ पर एक कमेटी आई थी TVSN Prasad committee. Next है एस एस मुद्रा, ये भी आरबीआई के डिप्टी गवर्नर रह चुके हैं। To speed up process of recalibration of ATM to dispense new denomination notes. आपको पता है 2016 में हमारे देश ने बहुत बड़ा एक रिफॉर्म किया था डिनोमिनेशन, जो करंट नोट्स थे 500 एंड 1000 के, उनको बंद कर दिया गया था और चलाए गए थे न्यू five thousand sorry five hundred and two thousand के यहाँ पर नोट चलाए गए थे, करेंसी को यहाँ पर चेंज किया गया था। अच्छा, मैक्सिमम मैं आपको बता देता हूँ टेन थाउजेंड रुपीज़ तक की करेंसी आरबीआई प्रिंट कर सकती है, इससे ज़्यादा प्रिंट नहीं कर सकती। और जो वन रुपीज़ का नोट होता है उस पर साइन होते हैं फाइनेंस मिनिस्टर के, फाइनेंस सेक्रेटरी के, बाकी सारी करेंसी इशू करती है आरबीआई। चलिए, शुंगू कमेटी जो है वो बेसिकली शुंगलू कमेटी, वो उसकी क्या रिकमेंडेशन थी? To look into functioning of Delhi government. Then next है Girdhar Malviya committee to prepare draft Ganga act, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गंगा मिशन बेसिकली हमारी गवर्नमेंट का एक इनिशिएटिव है कि गंगा को साफ करना। उसके बाद Dhingra committee to investigate mutation of land deal between Robert Vadra and DLF, और रॉबर्ट वाड्रा एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हैं।
और इनका बहुत नेम है। हरियाणा की जो गवर्नमेंट है और रॉबर्ट वाड्रा के बीच में लैंड डील को लेकर एक जो एक देखा गया था कि यहाँ पर कि धांधली हुई है, इसके लिए एक इन्वेस्टिगेशन बैठाई गई थी और ये कौन सी कमेटी की रिकमेंडेशन थी? ढींगड़ा कमेटी। उसके बाद शंकर आचार्य कमेटी, ये मैं आपको बता चुका हूँ, to change financial year of government from January one to December thirty first. तो थैंक यू गाइस, ये हैं आपके इंपॉर्टेंट कमेटीज एंड इंपॉर्टेंट।